एक तीस वर्ष्य महिला ने चार लोगों के साथ मिलकर अपने प्रेमी के साथ बुरी तरह मारपीट की और उसे नगनवस्था में शापुर राजमार पर फेकने से पहले कथित तौर पर लाखो रुपे लूट लिए। उस लड़के ने पांच लोगों के खिलाफ मामला दर्श किया है। पांच आरोपियों में से दो की पहचान भाविका भोईर और नदीम खान के रूप में हुई है। पुलिस के अनुसार पीडित शापुर निवासी बालाजी शिवभगर जिसका निर्मान वेफसाय है कुछ वर्षों से शापुर निवासी भोईर के साथ रिष्टे में था। पीडित ने बताया जब मैं उपहारों के साथ मौके पर पहुचा तो वो अटगाव हाइवे पर मेरी क्रेटा कार के अंदर बैट गई और सभी उपहार ले लिये। अच्छानक चार आदमी आए जिन में से तीन अग्याद थे। कार में घुसे मुझे एक तरफ धकेल दिया और मेरे सिर पर चौपर से हमला कर दिया। उनमें से एक एक ने कार शुरू कर दी। शापूर पुलीस स्टेशन के वरिश निरिक्षक राजकुमार उपोसो ने कहा। आरोपी शिव भगत को एक बंद अग्यात रेस्टरॉंट के अंदर ले जाया गया और सुबह तक उसके साथ बार बार मार पीट की। पीडित ने बताया आरोपीों ने उसके कपड़े उतारने के बाद उसका विडियो रिकॉर्ड किया। उन्होंने उसकी दो सोने की चेन साथ अंगूठिया चीन ली। उसकी आँख में मिर्ची पाउडर फेक दिया और सुबह पांच बजे करीब भाग गए। किसी जरा अपनी जान बचाते हुए पीडित पुलिस स्टेशन पहुचा और मदद के लिए उसने अपने पांच दोस्तों को बुलाया और उन्होंने उसे अस्पताल में भड़ती किया। पांचों आरोपी पर आईपीसी की धारा 355 किसे व्यक्ति को गुप्त रूप से और गलत तरीके से कैद करने के इरादे से अपहरन और धारा 506 अपराधिक धमकी के साथ अत्याचार निवारन अधिनियम के धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। उपासे ने कहा हमने आरोपियों का पता लगाने के लिए तलाशी अभ्यान शुरू कर दिया है। इस बुलिटिन में इतना ही देश और विदेश की बागी खबरों के लिए बने रहें ABP लाइफ पर।